लोग मॉड्यूल थ्री शुरू कर रहे हैं, जिसमें हम एडवांस activation function को डिस्कस करेंगे। ठीक है, सबसे पहले हम Softmax activation function को डिस्कस करेंगे, फिर उसके बाद हम लोग दोस्तों स्विस activation function को डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम लोगों ने बाइनरी स्टेप फंक्शन को डिस्कस किया है, सिग्मॉइड, हाइपरबोलिक टेन एंड आपका उसके बाद ReLU and leaky ReLU and parametric ReLU activation function के बारे में हम लोग डिस्कशन कर चुके हैं। उनका यूज क्या होता है, उनका फार्मूला क्या होता है, उनके बारे में pros and cons, advantage disadvantage सबके बारे में डिस्कस कर चुके हैं। वैसे ही अब हम लोग जो एडवांस activation function है, जैसे आपका Softmax activation function हो गया या स्विस activation function हो गया, उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो softmax activation function mainly classification problem के लिए यूज किया जाता है। ठीक है, स्पेशली जब जहां पे मल्टीपल क्लासेस हों वहां पे हम लोग Softmax activation function का यूज करते हैं। इसका काम ये होता है कि ये आउटपुट को प्रोबेबिलिटी में कन्वर्ट करता है, जिससे टोटल सम ऑफ प्रोबेबिलिटी वन होता है। ठीक है, जैसे हमें पांच क्लासेज हैं, उनकी प्रोबेबिलिटी को अगर कैलकुलेट करना है तो पांच क्लासेज हैं, उसमें से मान लीजिए किसी का पॉइंट वन होगा, किसी का पॉइंट टू होगा, पॉइंट थ्री होगा, पॉइंट फोर होगा, इस तरीके से पांचों को जोड़ के जो है उसका जो सम है वो वन होना चाहिए। सभी प्रोबेबिलिटी का सम जो है वन, वन आना चाहिए। इस तरीके से हम लोग इसको कैलकुलेट करते हैं। अब Softmax activation function का फार्मूला क्या होता है, तो उसको हम लोग सिग्मा ऑफ जेड जे से अगर कैलकुलेट से डिनोट करें तो sigma of Z J is equal to e to the power Z J. Exponential function का यूज यहाँ भी होता है, e to the power Z J divided by sigma k equal to one to k e to the power Z k, ये होता है इसका फार्मूला। तो यहाँ पे जेड जो है वो क्या है, जेड आपका इनपुट वेक्टर है और k total number of classes है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है आपका जेड इनपुट वेक्टर है और k total number of classes है। इस तरीके से हम इस लोग फार्मूलों को याद कर सकते हैं। तो अब इसका प्रैक्टिकल देख लेते हैं, इसका प्रैक्टिकल कहाँ पे होता है, इसका एग्जाम्पल क्या है। तो Softmax का practical use multi class classification problem में होता है। ठीक है, जैसे कि अगर आपको एक इमेज को दस डिफरेंट क्लासेस में क्लासिफाई करना है तो Softmax function आउटपुट लेयर में यूज कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात ये होती है दोस्तों, Softmax फंक्शन का यूज हम लोग आउटपुट लेयर में ही करते हैं, क्योंकि वहां पे हमें मल्टीपल आउटपुट की अगर आवश्यकता होती है तो वहां पे हम लोग Softmax फंक्शन का यूज कर सकते हैं। बाकी आपको जो रेलू होता है वो हमेशा हिडन लेयर के अंदर यूज होता है। सिग्मॉइड हो गया या फिर लीकी रेलू हो गया, पैरामीट्रिक रेलू हो गया या फिर हाइपरबोलिक टेन हो गया, ये सभी आपका हिडन लेयर में यूज किए जा सकते हैं। ठीक है, इसमें से जैसी आवश्यकता होगी, हो सकता है उसको हम लोग आउटपुट लेयर में भी यूज करें। ठीक है, हो सकता है कि किसी आउटपुट में हमें सिर्फ बाइनरी क्लासिफिकेशन की आवश्यकता हो तो हम लोग Sigmoid activation function को ही एज ए आउटपुट लेयर में यूज कर सकते हैं। ठीक है, activation function का यूज इसीलिए किया जाता है क्योंकि हमारा ये activation function ही न्यूरॉन्स को एक्टिवेट करते हैं, इसीलिए हम लोग activation function का यूज करते हैं। अब इसके आगे कुछ इसका प्रॉपर्टी देख लेते हैं भाई, इसकी प्रॉपर्टी क्या होती है। तो softmax function probability return करता है, ठीक है, मतलब हर क्लास के लिए एक प्रोबेबिलिटी होती है, उसकी एक वैल्यू होती है और इसका सम हमेशा एक होता है। मतलब सभी प्रोबेबिलिटी को अगर ऐड कर दिया जाए तो उसका जो समेशन होगा वो वन होगा। इससे हमें कॉन्फिडेंस मिलता है कि मॉडल की प्रेडिक्शन किस लेवल पे हुई है, ठीक है। अगर कम या ज्यादा मिले तो वहां पे कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए हमेशा जितनी प्रोबेबिलिटी ऐड करके आती है उनका समेशन हमेशा वन ही होता है Softmax activation function के अंतर्गत। इसका यूज हम लोग मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन के लिए हम लोग करते हैं। अब बात करते हैं भाई ये काम कैसे करता है, ठीक है, Softmax activation function काम कैसे करता है। तो softmax activation function exponential function का यूज करता है, ठीक है। इसका फार्मूला हमने बताया था, इसके फार्मूला में हम लोग ई की पावर पैरामीटर यूज किया था, जहां पे भी ई की पावर पैरामीटर यूज किया जाता है वहां पे एक्सपोनेंशियल फंक्शन यूज यूज होता है, ठीक है। तो Softmax एक्सपोनेंशियल फंक्शन को यूज करता है, इनपुट को ट्रांसफॉर्म करता है, ठीक है। एक्सपोनेंशियल फंक्शन हायर वैल्यू को और ज्यादा एम्पलीफाई कर देता है और लोअर वैल्यू को सप्रेस कर देता है, ठीक है। हायर वैल्यू को और ज्यादा एम्पलीफाई कर देता है और लोअर वैल्यू को सप्रेस कर देता है। ये एक्सपोनेंशियल फंक्शन की ये खासियत होती है। फिर ये ट्रांसफॉर्म्ड वैल्यू को नॉर्मलाइज करता है जिससे उसका सम एक हो जाता है, ठीक है। इस तरीके से ये काम करता है। तो अब बात करते हैं भाई ये नॉर्मलाइजेशन क्यों जरूरी होता है, ठीक है, क्यों सबका समेशन ऐड करके वन होता है, इसको नॉर्मलाइज क्यों करते हैं, ये क्यों जरूरी होता है, ठीक है। तो नॉर्मलाइजेशन इसलिए जरूरी होता है क्योंकि ये इंश्योर करता है कि आउटपुट वैल्यू एक वैलिड प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन बनाए, ठीक है, इसीलिए हम लोग नॉर्मलाइजेशन करते हैं। ये आउटपुट वैल्यू एक वैलिड प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन बनाए, इसीलिए हम लोग नॉर्मलाइजेशन का यूज करते हैं। मतलब क्या हुआ कि हर क्लास की प्रोबेबिलिटी जीरो और एक के बीच में होनी चाहिए और इनका टोटल वन होता है। ऐसा नहीं है कि एक से ज्यादा हो जाएगी, अगर पॉइंट नाइन भी रहेगी तो अगले वाली की जो होगी जीरो से और वन के बीच में ही रहेगी। ताकि इस तरीके से एडजस्ट किया जाएगा कि उनकी वैल्यू जो है वन के बराबर हो जाएगी, ठीक है, ऐड करने पे। तो आज के लेक्चर में हमने क्या क्या देखा, आज के लेक्चर में हमने Softmax activation function को देखा और उसके प्रॉपर्टी के बारे में डिस्कस किया, उसके फार्मूला के बारे में डिस्कस किया, फंक्शन के बारे में डिस्कस किया, ठीक है। तो अब नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग स्विस activation function के बारे में डिस्कस करेंगे। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो कृपया उस क्वेश्चन को पोस्ट करें, हम लोगों को बताएं, ठीक है, ताकि पता लगे कि भाई कि आपके पास क्या डाउट है, उस डाउट को सॉल्व किया जाए। तो अगले लेक्चर में आपसे ये रिक्वेस्ट है कि आप स्विस activation function के बारे में थोड़ा सा पढ़ के आइएगा, उसका फार्मूला और ग्राफ को समझ के आइएगा, ठीक है। हम कल उसके बारे में बात करेंगे। तो see you soon in the next lecture, till then keep exploring and keep learning machine learning and deep learning.